नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Padtaal Duniya Bhar Ki. आज की तारीख में सबसे बड़ी खबर है कि भारत का जो अंदरूनी मामला है वह किस तरह से अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति को प्रभावित कर रहा है। हमने देखा कि 27 मई को एक टीवी चैनल में डिबेट के दौरान भाजपा की जो राष्ट्रीय स्पोक्सपर्सन NupurSharma ने कहा, इस्लाम के खिलाफ जो कहा, मुसलमान के खिलाफ जो कहा और उससे भी बढ़कर मोहम्मद साहब के खिलाफ जो आपत्तिजनक बात कही, वह धीरे-धीरे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर उसका सीधा असर पड़ा और 4 जून से करीब आज की तारीख तक 15 से 16 देश भारत के ऊपर दबाव बना रहे हैं और कह रहे हैं कि जिस तरह से भारत में राजनीति इस्लामोफोबिक यानी इस्लाम के खिलाफ नफरत आधारित हो गई है, इसे रोक लगानी जरूरी है। यह पहला मामला है जब एक अंदरूनी मामला, अंदर की जो डिबेट है, भारत सरकार और भारत सरकार के नुमाइंदे या यूं कहिए कि सत्ता में जो लोग हैं, उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, वह जो बोल रहे हैं, जो नफरत उगल रहे हैं, उस नफरत का असर भारत पर सीधे-सीधे पड़ रहा है। यह अपने आप में बहुत ही ऐतिहासिक परिघटना है जिस पर चर्चा करना बहुत जरूरी है। हम इस पर चर्चा करने के लिए पहुंचते हैं प्रबीर जी आपके पास। जिस तरह से हमने देखा है कि अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति है, भारत की जो भूमिका है और जिन देशों ने सबसे पहले इस मामले पे भारत पे दबाव बनाया, उनसे मोदी सरकार का कहना था कि बहुत ही करीबी रिश्ते हैं। दूसरी बार जब 2019 में वो सरकार में आए, सत्ता में आए, इन्हीं देशों की तरफ उन्होंने रुख किया। ओमान से लेके कतर तक उन्होंने दावा किया था कि इन इस्लामिक देशों से हमारा संबंध बहुत अच्छा है। आज तस्वीर बिल्कुल उलट गई है।
देखिए, उलट गई सामूहिक रूप में या इसका एक लंबा असर पड़ेगा, देखने की बात है अभी भी। पर पहली बात जो है कि हमारी एक चीज़, हमें एक चीज़ समझने की ज़रूरत है। देश की जो अंदरूनी पॉलिसीज है उसको आप बाहर के पॉलिसी से अलग नहीं कर सकते, चाहे वो आर्थिक हो चाहे वो राजनीतिक हो। और हर राजनीतिक और आर्थिक पहलू की बहुत गहरे संबंध है। तो यहाँ पर ये जो रवैया था, बहुत सारे जो जिसको हम हिंदुत्ववादी फोर्सेस कहते हैं, जो कि धर्म के नाम पे एक बहुत गहरा डिवीजन देश के अंदर पैदा कर रहे हैं, और ये जो है लगातार लग रहा था कि बढ़े जा रहा है। शुरू हुआ बहुत सारे इश्यूज को लेकर अब इस वक्त केंद्रित है कि धर्म स्थानों पे वो देख रहा है कि आपका वो बाबरी मस्जिद से रुका नहीं और दूसरे जगहों पे भी ये, ये प्रवाह चलने की संभावना दिख रही है। इसके साथ साथ यूनिवर्सिटीज़ में, टेक्स्ट बुक्स में और टेलीविज़न के डिबेट में, सोशल मीडिया में ये जो विभाजनकारी राजनीति था वो तो चल ही रहा था, पर सरकार को लग रहा था क्रिटिसिज्म आ रहा है, अमेरिका के स्तर पे भी दबे स्वर से कुछ बातें कही गई, यूरोपियन यूनियन की तरफ से भी कुछ बातें कही गई, पर उनको लग रहा था वो सब ऐसे ही दिखावा है, असली बात पे इस पे कोई हमसे झगड़ा नहीं करेगा, कुछ वैसी बातचीत कर लेगा, कुछ स्टेटमेंट दे देगा, बात शांत हो जाएगी। इस बार लग रहा है कि वो चीज़ नहीं होने वाला है, क्योंकि जिस जगह पे वो पहुंच चुकी है तो उसमें लगता है कि जो बहुत दिन से जो धीरे धीरे बढ़ रहा था वो एक लक्ष्मण रेखा कहीं ना कहीं उनके दिमाग में क्रॉस कर चुका है। और जो आपने कहा कि प्रॉफिट मोहम्मद के नाम पे जो कहा गया, Nupur Sharma और इसके बाद नवीन कुमार जिंदल ने जो बात कही, तो उसका एक बहुत बड़ा असर पड़ा है इन देशों की राजनीति पे और उनकी जो कहना, जो कह रहे हैं उससे। अगर हम देखें इसकी अहमियत क्या है, पहले तो ये था कि ये कहेंगे कुछ, करेंगे कुछ और, क्योंकि इसराइल से संबंध ठीक कर रहे हैं, फिलिस्तीनियों की बात एकदम पीछे कर दिया है, पर फिलिस्तीनियों की बात वो भी उनकी एक्सटर्नल फॉरेन पॉलिसी की बात है, एक्सटर्नल पॉलिसी की बात है, उनकी देशों की अंदरूनी बात धर्म से जो जुड़ा हुआ है उस तरह से नहीं है। उनको फिलिस्तीनी जो हैं उनको वो अरब ठीक है, पर उस, उस तरह से धर्मीय स्तर पे उस तरह से नहीं देखते हैं जिससे अब प्रॉफेट मोहम्मद के बारे में कुछ कहना कुछ इस तरह से देखते हैं। आपने देखा है चार्ली हेब्डो लेके जो हुआ था उसका असर जो दुनिया पे पड़ा था, तो इसीलिए एक ऐसी जगह पे पहुंच गए हैं जहां पर सचमुच इनके इसके बाद कुछ न कहना इन सारों सरकारों के लिए संभव नहीं है।
जी।
सबसे बड़ी बात जो है कि हमारे इस वक्त देश की अंदरूनी राजनीति पे क्या असर पड़ सकता है। पहली बात तो इस वक्त तेल, अब जानते हैं कि तेल की राजनीति ख़ास तौर से यूक्रेन युद्ध के बाद, क्योंकि रूस से काफ़ी तेल आता है, रूस पर सैंक्शंस है, तेल की दाम बहुत बढ़ चुका है और हमारा करीब 40% तेल जो है इन जगहों से वेस्ट वेस्ट एशिया से आती है। इस्लामिक देश जो है, ईरान हो चाहे कतर हो चाहे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स हो, सऊदी अरेबिया हो, इन देशों से आता है। तो हमारे पास कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है इस तेल की। तो ये अगर कुछ करे, थोड़ी सी भी हमारा इसमें
जी। बाह मरोड़ दें, पाइपलाइन में स्पीड कम कर दें।
पाइपलाइन की वाल्व थोड़ा बंद कर दें तो हमारे लिए बहुत एक बहुत बड़ा क्राइसिस पैदा हो जाएगा। दूसरी बात, और ये भी बहुत अहम की अहमियत रखती है कि हमारे वहाँ से रेमिटेंसेस जो कहते हैं, इनवर्ड रेमिटेंसेस जो आती है, जो लोग वहाँ काम करते हैं, एक बहुत बड़ा हिस्सा हमारा इनकम का, इनकम फ्लो का देश का उस रेमिटेंसेस से आता है।
मतलब हम जो इनकम टैक्स देते हैं उससे भी करीब 40 परसेंट अधिक फीसदी अधिक इनवर्ड रिमिटेंस है।
इनवर्ड रेमिटेंसेस है, उसकी हमारे इकोनॉमी में उसका एक बहुत बड़ा अहमियत है, क्योंकि हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट्स में वो दिखाता है कि हमारा पॉजिटिव बैलेंस ऑफ पेमेंट्स है, और उसका बहुत बड़ा हिस्सा इस इनविजिबल इनकम अर्निंग जिसे कहते हैं, इनवर्ड रेमिटेंसेस ये है। तो ये देखते हुए एक इकोनॉमिक तौर पे तेल और है इनवर्ड रेमिटेंसेस बहुत अहमियत रखती है। तो इसीलिए ये सिर्फ एक मामूली बात नहीं है, ये हम उन पर ज़्यादा डिपेंडेंट है, वो हम पर इतना डिपेंडेंट नहीं है। ऑल्टरनेटिव्स इस वक्त मार्केट में तेल के लिए है, ऑल्टरनेटिव दूसरे लोगों से काम करवाने के लिए है दुनिया में, क्योंकि बेरोज़गारी चाहे पाकिस्तान हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे इंडोनेशिया में हो, मलेशिया में, हर जगह पे बेरोज़गारी तो है, तो वहाँ लोग गल्फ़ में जाने के लिए वहाँ पर वहाँ उनकी भी एक ख्वाहिश है।
जी
तो इसको देखते हुए लगता है कि हम एक बहुत बड़ा राजनीतिक संकट में अपने आप को फंसा चुके हैं। और ये सिर्फ एक मामूली बात तो यह है, ठीक है इसको थोड़ा चून काम करके मैनेज कर लें, NupurSharma को कुछ दिन के लिए बाहर कर दें, इनको थोड़ा बाहर कर दे, मुंह बंद कर दे, सवाल ये नहीं है। सवाल है जिस तरह से अपने नीचे से इस विष को आपने निकाला है,
निकाला और पूरा पॉलिटिकल पैट्रोनेज दिया है,
दिया है, दिया है, तो उसको क्या आप रिवर्स कर सकते हो? और ये समझ कि अंदरूनी राजनीति और बाहर की राजनीति को अलग-अलग करके रख सकते, ये लगता है कि अब संभव नहीं होगा।
जी। एक चीज़ ज़रूर यहाँ पे जिक्र करना ज़रूरी है, क्योंकि बाकी सारी चीज़ों के साथ इसका भारतीय अर्थव्यवस्था पर बहुत तगड़ा असर पड़ सकता है, ऐसी आशंका है। और जिस तरह के वीडियोस जिनके स्क्रीनशॉट दिखाई दे रहे हैं अभी आपको स्क्रीन पर, दिखाई दे रहा है कि बड़े पैमाने पर जो तीन जून के बाद से जो घटनाक्रम शुरू हुआ है, तमाम जगहों पे भारतीय उत्पादों का बायकॉट, तमाम मॉलों में पर्ची लग गई है, सामान बाहर आ रहा है। अगर ये नहीं रुका तो निश्चित तौर पर इसके बड़े खतरनाक संकेत हो सकते हैं, क्योंकि बड़ी संख्या में यहाँ से उत्पाद वहां जाते हैं।
हमें अपने आप को एक मार्केट से अलग करना आज के तारीख पे बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। पर सवाल यह है कि जिस घोड़े पे इस वक्त वो सवार हुए हैं उससे क्या उतर पाएंगे? ये जो हिंसा, वायलेंट प्रोपेगेंडा जितने बातें कही जा रही है, सोशल मीडिया सोशल मीडिया में विश्वोद्गार तो आप देख ही रहे, सुबह शाम लोग करे जा रहे हैं, इसको रोकना क्या संभव है? अब यहाँ पर आपके एक चीफ मिनिस्टर है, वो तो लगातार कह रहे हैं अब अंगड़ाई है, अभी अंगड़ाई टूटी है, और दो धर्म स्थानों लेके फिर काशी और आपके मथुरा लेकर फिर शुरू कर रहे हैं, करने की बात तो चल ही रही है, साफ है।
मथुरा को लेकर।
तो ये क्या इस जो कहा कि पगला घोड़े पे जो सवार हो चुके हैं, क्या इससे उतर पाएंगे, क्या इसको रोक पाएंगे? सवाल तो ये है। और अगर नहीं रोका तो इसका असर हमारे अर्थनीति पे पड़ेगा, अब जैसे एक्सटर्नल एक अर्थनीति पे पड़ेगा। अब देख ही रहे हैं देश में जो सकारात्मक कार्य होने होने थे वो सब कहाँ हो रहा है, चाहे नौकरी हो, चाहे इन्फ्लेशन की बात हो, चाहे खाने की चीज़ों की दाम हो, हर चीज़ में इस वक्त क्राइसिस दिखाई दे रहा है, एम्प्लॉयमेंट में क्राइसिस है। ये सब देखते हुए भारत की विकास सचमुच एक दूसरी दिशा पे जा रही है। उसको क्या सिर्फ घृणा नफरत के राजनीति से क्या आप उस पे उससे आप चुनाव जीत सकते हो कितने दिन तक, वो अलग बात है, पर उससे आप देश नहीं चला सकते, चाहे वो एक्सटर्नली हो इंटरनली हो, वो साफ नजर आ रहा
जी जी, और कम से कम एक बात साफ हो गई कि विश्वगुरु होने का जो सारा दावा था कि हम सबको मैनेज कर रहे हैं, सबसे बहुत अच्छे रिश्ते हैं, सबको हम बहुत अच्छे से गले मिल रहे हैं, ये दिखा दिया कि जिन देशों में आप जा भी रहे थे, मतलब इंडोनेशिया भी आ गया, तुर्की भी आ गया, तमाम देश, सिर्फ अरब देश ही नहीं रहे, बड़े पैमाने पे जो 15-16 देश आए हैं वे दिखा रहे हैं कि भारत के लिए ये जो आंतरिक घृणा का जो पूरा कारोबार है ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भारी पड़ रहा है। जी जी
उसका असर पड़ेगा, इस पर कोई दो राय नहीं है।
प्रबीर, एक और अहम घटनाक्रम हुआ है, हम लगातार निगाह बनाए हुए हैं यूक्रेन में जो युद्ध चल रहा है उस पर, रूस पर जो सैंक्शन लगे हैं उस पर। अभी जो आवाज़ उठी है अफ्रीका से वह बहुत ध्यान देने वाली है। जिस तरह से जो चेयरपर्सन है अफ्रीका देशों की, सेनेगल की जो प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने जो सवाल उठाया है, उन्होंने जो Putin से मुलाकात की है और उन्होंने जो आशंका जताई है कि पूरा का पूरा अफ्रीका इन सैंक्शंस की वजह से भीषण भुखमरी की ओर ढकेल दिया गया है, इस पर दखल देने की ज़रूरत है, इस पर बात करने की ज़रूरत है। Putin से उनकी मुलाकात अपने आप में बहुत गंभीर चिंता का विषय है, जिस तरफ पूरी दुनिया का ध्यान नहीं है, क्योंकि सैंक्शंस की बात होते हम यूरोपियन यूनियंस की बात करते हैं, बाकी देशों की बात करते हैं, लेकिन अफ्रीका अपने खाने के लिए, अपने तेल के लिए, अपने फर्टिलाइजर के लिए रूस पर बहुत बड़े पैमाने पर निर्भर है।
देखिए, सवाल ये है कि ये जो सैंक्शंस का जो दौर चला है, खुश खास तौर से अमेरिका और यूरोपियन यूनियन ने जो लगाया है, तो उनका ये समझ था कि यूक्रेन युद्ध बहुत कम दिनों में रशिया पीछे हट जाएगा क्योंकि उसका इकोनॉमी विध्वस्त हो जाएगा। और इस सैंक्शन से उन्होंने 300 बिलियन डॉलर जिसका हम चर्चा कर चुके हैं उसको कब्जा कर लिए हैं और सोचे थे कि उसका रूबल का जो है बहुत जल्दी पतन हो जाएगा। तो बाइडेन का कहना था रूबल को हम रबल बना देंगे। तो एकदम ये जो समझ था ये गलत निकला। एक तो है कि रूस बड़े पैमाने पर प्राइमरी प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट करता है, चाहे वो तेल हो, चाहे वो नेचुरल गैस हो, चाहे फूड हो, वीट और भी चीज़ें हैं। और इसके ऊपर फर्टिलाइज़र्स रूस और बेलारूस मिल के एक बहुत बड़ा दुनिया का हिस्सा फर्टिलाइज़र यहाँ से आता है और इसका संबंध सरासर खाद्य इकोनॉमी पे है, फूड इकोनॉमी पे डायरेक्ट इसका रिश्ता है। अगर आपका फर्टिलाइज़र नहीं मिलेगा तो खाद्य उत्पादन किसी भी देश में वो उस तरह से नहीं हो सकता। उसका हमारे घर के सामने उदाहरण खड़ा है श्रीलंका, जहाँ पर फर्टिलाइज़र का क्राइसिस जैसे खाद्य क्राइसिस पे बदल गया।
श्रीलंका पूरा जिस तरह से हाल खराब हुआ,
तो ये देखते हुए इस वक्त जो चीज़ लोगों के सामने नहीं है, सिर्फ तेल की बात हो रही है और यूरोपियन यूनियन पे क्या असर पड़ेगा इसकी बात हो रही है। तेल रूस से यूरोपियन यूनियन जाएगा नहीं जाएगा, गैस कितना जाएगा नहीं जाएगा, कब तक जाएगा,
कब तक जाएगा, दिसंबर के अंत तक जाएगा, पाइपलाइन क्या होगी, वो सब हम चर्चा कर रहे हैं।
पर जो खाद्य पे जो सैंक्शंस है उसकी क्यों नहीं चर्चा कर रहे कि यूरोपियन यूनियन के लिए इतना अहमियत नहीं रखता, उनको खान खरीदने की ताकत अफ्रीकन देशों से, एशियाई देशों से ज़्यादा है। तो मार्केट में अगर कमी हो, दाम अगर बढ़े तो वो तो खरीद लेंगे, पर दूसरे मुल्क कैसे खरीदेंगे ये सवाल है। क्योंकि खाद्य इस वक्त सरप्लस नहीं है दुनिया में। एक बहुत बड़ा हिस्सा रूस से आता है वीट का और इसका एक हिस्सा यूक्रेन से आता है। दोनों जगहों पे इस वक्त सप्लाईज में रुकावट है। लोग यूक्रेन की बात कर रहे हैं कि यूक्रेन से एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा, ओडेसा पोर्ट जो है वो ब्लॉकेट किया हुआ रूस। रूस ने ब्लॉकेट जितना किया है उससे ज़्यादा है कि वो वहाँ पर माइंस दिए किए गए हैं, वो पूरा इलाका को, समुद्रिक इलाका को माइन किया हुआ है। यूक्रेन ने इसीलिए माइन किया है ताकि वहाँ से रूस की युद्ध जहाज जो है ओडेसा पर आक्रमण न कर पाए। तो इसीलिए क्योंकि हार्बर माइंड है, वहाँ से जहाज जो अंदर भी वहाँ पड़े हुए हैं, चल करीब 50-60 जहाज वो खाद्य से लदे हुए हैं, सामग्री से लदे हुए हैं, वो बाहर नहीं जा सकता क्योंकि माइंड हार्बर है इस वक्त।
खाद्य सामग्री वाला
जब तक माइंड नहीं क्लियर होगा तब तक वो बाहर नहीं जा सकते। माइंड वो क्लियर नहीं करना चाहते क्योंकि तब रूस की जहाज अंदर आ सकता है।
अंदर आ जाएँगे।
तो ये जो बात है ये प्रोपेगेंडा के तौर पे ये बातें बाहर नहीं आ रही है। लगातार कही जा रही है कि रूस ने ब्लॉकेट किया ओडेसा को, जो हकीकत नहीं है। रूस ने बार बार कहा, अभी भी टर्की या रूस में बातचीत चल रही है कि ओडेसा के इन जहाज़ों को खाद्य सामग्री लेके हम ब्लैक सी में जाने देते हैं और दुनिया को सप्लाई करने की हम उसका तैयारी करते हैं, कोशिश करते हैं। तब यूक्रेन ने कहा है अगर वो डीमाइन कर दिया जाएगा तो रूस अंदर आ जाएगा, इसीलिए हम डीमाइन करने से इसको खतरा समझते हैं, बैकडोर से रूस हमें हम पर हमला करेगा। तो ये तो एक बात रही। दूसरी बात है कि अंदर से यूक्रेन से ट्रेन और दूसरे ज़रिए से नदियों को इस्तेमाल करके ले जाने की कोशिश हो रही थी, उससे बहुत बड़ा हिस्सा आपका वीट एक्सपोर्ट नहीं हो पाएगा। ये वीट एक्सपोर्ट तब की है जो पहले से कटाई उसकी हो चुकी है, गोदामों में वो इस वक्त मौजूद है, रखा हुआ है।
रखा हुआ है,
पर वहाँ ट्रांसपोर्ट में रेल लाइंस पे भी बमबारी हुई है, ब्रिजेस भी काफ़ी ध्वंस हुए हैं। तो इस तरह से लैंड से ट्रांसपोर्ट करना बड़े पैमाने पे संभव नहीं है।
संभव नहीं है।
पर एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वीट एक्सपोर्ट होता है रूस से होता है। वो रूस यूक्रेन से भी ज़्यादा वीट एक्सपोर्ट करता है। वो इसीलिए नहीं जा पा रही है बाहर क्योंकि जहाज़ों पर सैंक्शंस है, इंश्योरेंस पे सैंक्शन है, जो छठा सैंक्शन लगाया गया है, इंश्योरेंस पे सैंक्शन लगाया गया है। और अभी रूस की जहाज़ बड़े आसानी से दूसरे यूरोपियन यूनियन के या दूसरे देशों की पोर्ट पे नहीं आ, आ पा रहे हैं। तो इसीलिए डायरेक्टली सैंक्शंस कितना है वो अलग बात है, बैंकिंग सैंक्शंस है, आपकी इंश्योरेंस सैंक्शंस है, पोर्ट में रूस की जहाज़ के आने की सैंक्शंस है, जहाज़ वहाँ पर आए जाए दूसरे देशों की, क्योंकि अफ्रीकन यूनियन के पास तो बहुत जहाज़ है नहीं, तो इन सब चीज़ों पे जो सैंक्शंस है इसके वजह से ये रूस की सामग्री बाहर नहीं जा पा रही है।
जी
और दाम जैसे बढ़ेगी, बढ़ रही है, अफ्रीकन यूनियन भुखमरी के कगार पे है, वो एकदम साफ दिखाई पड़ रहा है,
जी, तो शायद इसीलिए ये मुलाकात उन्होंने इतनी इमरजेंसी में ये मुलाकात भी की और बताया कि कोई रास्ता निकाला जाए, क्योंकि बहुत बड़ी आबादी भुखमरी के कगार पर खड़ी हुई है।
खड़ी हुई है। और अब इसको देखेंगे कि अगर पूरे वेस्टर्न प्रेस को देखेंगे, वो लगातार इसको दूसरा पिक्चर देना चाहते हैं, कहते नहीं ये तो रूस की प्रॉब्लम है, हमारी कोई प्रॉब्लम नहीं है, यूक्रेन की जहाज़ नहीं जा पा रही है, ये भी रूस की प्रॉब्लम है। तो हर चीज़ रूस की प्रॉब्लम है, आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप सिर्फ सैंक्शंस लगाए जा रहे हो, आप कह रहे हो इसका इसके वजह से नहीं हो रहा और किसी वजह से हो, हो रहा है। तो एक प्रोपेगेंडा वॉर जो है इस पे ज़रूर वेस्ट की जीत हो रही है, पर असलियत जो है, जो भूखमरी के कगार पे है जिन देशों, उनको असलियत तो पता है और वो चीज़ कह रहे हैं। और इसीलिए वेस्टर्न मुल्क के अलावा और किसी मुल्क में एक इक्का दुक्का छोड़ के उन्होंने सैंक्शंस रूस पे नहीं लगाया और अपना कारोबार वो रूस से करना चाहते हैं।
नहीं लगाए हैं।
उनको लगता ये तो सिर्फ खाद की बात कर रहे, फर्टिलाइज़र ये भी तो बेलारूस और रूस से आता है, तो बिना इसके कि आप उनकी खुद की एग्रीकल्चर भी ठप हो जाएगी।
जी जी।
ये बातें वो दुनिया के सामने इस वक्त ला रहे हैं और यही चीज़ जो है हम बहुत दिन से कह रहे हैं, आर्थिक वॉर जो है, जंग है, वो दुनिया के स्तर पे चल रहा है और ये सिर्फ रूस के खिलाफ नहीं, पूरे इन मुल्कों को फिर कब्जा करने की इरादा है ताकि पूरे दुनिया फिर फाइनेंशियल तौर पे यूरोप और अमेरिका के कब्जे में हो।
यूरोप और अमेरिका के पास कब्जे में हो जाए,
तो रिकॉलोनाइजेशन ऑफ द वर्ल्ड की भी एक कोशिश है और नेटो का जंग जो रूस के खिलाफ है, ये सिर्फ रूस के खिलाफ यूक्रेन को लेकर जंग नहीं समझना चाहिए, ये एक इकोनॉमिक वॉर है कि रूस के एक तरफ पूरी तरह से दबाने।
दबा दिया जाए। तो निश्चित तौर पे एक बात बहुत साफ है कि चाहे वो यूक्रेन युद्ध हो और उसका पूरी दुनिया पर और ख़ास तौर से पिछड़े देशों पे जो असर पड़ रहा है, भुखमरी के कगार पे जिस तरह से देश पहुंचे हैं, इनका जो कनेक्शन है, अगर हम ये नहीं देख पा रहे, अगर हम भारत में बैठ के ये नहीं देख पा रहे कि जो नफरत की खेती है यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे लिए कितना बड़ा खतरा पेश कर पाएगी, तो शायद हम बहुत बड़े खतरे को जो बिल्कुल मंडरा रहा है देश और दुनिया के सामने, उसे देखने में असमर्थ हैं। शुक्रिया।